मेरा आप सभी को सादर प्रणाम। मैं दीपिका आप सभी का स्वागत करती हूं आपके अपने चैनल Aapki Baithak में। तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Asian Archery Championship में हुए आज भारतीय आर्चर्स के मुकाबलों के रिजल्ट्स के बारे में। साथ ही हम आप सभी को बताएंगे कल यानी कि 19 Nov का कंप्लीट Schedule. तो चलिए पहले इंट्रो हो जाए, फिर उसके बाद ये जो अपनी वीडियो है वो शुरू करते हैं। तो आज के दिन भारत के नाम रहा। जी हाँ दोस्तों, भारत ने आज Asian Archery Championship में तीन मेडल्स अपने नाम कर लिए हैं, जिसके साथ भारत के खाते में अब तक टोटल मेडल्स हो चुके हैं चार। बात की जाए आज सबसे पहले मुकाबले की, जो कि रहा gold medal match compound mix team का, और उसमें नजर आई भारत की ओर से ज्योति वेन्नम और ऋषभ यादव की जोड़ी। भारत का मुकाबला कोरिया से था और भारत को इस मुकाबले में हार का सामना करना पड़ा। भारत इस मुकाबले को काफी कम डिफरेंस से जीता, लेकिन हार तो हार होती है और भारत इस मैच को 154-155 से हार गया और भारत को सिल्वर मेडल से ही संतोष करना पड़ा, जो कि भारत का बना दूसरा मेडल। वहीं बात की जाए अगले मुकाबले की, तो वो रहा कंपाउंड विमेन के मैचेस, जिसमें ज्योति सुरेखा वेन्नम नजर आई। पहले उनका सेमीफाइनल्स का मुकाबला था जो कि कोरिया की आर्चर के खिलाफ था और ज्योति ने उसमें जीत अर्जित करके वो फाइनल्स में जा चुकी थी। फाइनल्स की बात की जाए तो फाइनल्स में भी ज्योति का मुकाबला कोरियन आर्चर से ही था, लेकिन ज्योति ने काफी बेहतरीन प्रदर्शन करते हुए ये फाइनल्स अपने नाम किया और गोल्ड मेडल जीत लिया। जी हाँ, वो इस मुकाबले को जीती 146-145 से और भारत को उसका पहला गोल्ड मेडल मिल गया। वहीं बात करते हैं अगले मैच की, तो वो रहे कंपाउंड मेन के मैचेस। सेमीफाइनल्स का मुकाबला था जिसमें आमने सामने थे दोनों भारतीय आर्चर्स। हम बात कर रहे हैं अभिषेक वर्मा और मोहित की। अभिषेक वर्मा इस सेमीफाइनल मैच को जीत गए 148-145 से और फाइनल्स में जा पहुंचे। वहीं मोहित को हार का सामना करना पड़ा और फिर बारी आई मोहित के ब्रॉन्ज मेडल मैच की, जो कि कजाकिस्तान के आर्चर के खिलाफ था, लेकिन मोहित को इस मुकाबले में हार का सामना करना पड़ा और वो ब्रॉन्ज मेडल जीतने से चूक गए। वहीं अगर अभिषेक वर्मा के फाइनल्स के मुकाबले की बात करते हैं, जहां पर उनका मुकाबला हुआ कोरियन आर्चर से, तो काफी कम डिफरेंस से अभिषेक को ये मुकाबला गंवाना पड़ा। काफी नेक टू नेक कंपटीशन रहा दोनों आर्चर्स के बीच।
और इस फाइनल्स को अभिषेक 148 149 से हार गए और उन्हें सिल्वर मेडल से ही संतोष करना पड़ा, जिसके साथ भारत ने आज के दिन टोटल तीन मेडल्स अपने नाम कर लिए हैं। और देखने वाली बात होगी कि कल के दिन भी काफ़ी सारे भारत के मैचेस होने वाले हैं, भारत कितने और मेडल्स अपने नाम करने में कामयाब होता है। तो ये थे आज के सभी मुकाबलों के रिजल्ट, सारा राउंड अप आप सभी के लिए। अब बात की जाए कल के होने वाले मैचेस की, यानी कि 19 नवंबर के Schedule की, तो अब हम बात करेंगे Schedule की जो कि बिल्कुल इंडियन स्टैंडर्ड टाइम में रहने वाला है और आप सभी उन मैचेस के लाइव स्कोर्स को देख सकते हैं साइट पर, क्योंकि इस चैंपियनशिप की लाइव ब्रॉडकास्टिंग नहीं की जा रही है। तो चलिए अब नजर डालते हैं कल के Schedule की ओर।
तो 19 नवंबर के अगर Schedule की बात करते हैं तो कल भारत के तीन मुकाबले रहने वाले हैं। सबसे पहला मैच रहने वाला है gold medal match recurve women team का, जो कि सुबह 10 बजे शुरू हो जाएगा और उसमें भारतीय वुमेन टीम का मुकाबला होने वाला है कोरियन टीम से। वहीं अगर अगले मैच की बात करते हैं तो सुबह दस बज के छत्तीस मिनट पर दूसरा गोल्ड मेडल मैच रहेगा जो कि रिकर्व मेन टीम का रहेगा और उसमें भी भारत का मुकाबला कोरिया से ही रहने वाला है। वहीं अगर तीसरे और आखिरी भारत के मैच की बात की जाए तो वो शुरू होगा सुबह ग्यारह बज के दस मिनट से, जो कि ब्रॉन्ज मेडल मैच रहेगा रिकर्व मिक्स टीम का और उसमें भारत का मुकाबला होने वाला है उज्बेकिस्तान से।
तो ये था 19 नवंबर का कंप्लीट Schedule आप सभी के लिए। तो कल गोल्ड मेडल मैचेस भी होने वाले हैं भारत के, तो देखते हैं कि कल कितने मेडल्स अपनी झोली में डालता है भारत। तो चलिए ये थी हमारी आज की वीडियो आप सभी के लिए Asian Archery Championship से जुड़ी हुई। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आप सभी को पसंद आई होगी और अगर पसंद आई है तो इसको लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही ऐसी स्पोर्ट्स रिलेटेड अपडेट्स जानने के लिए आप सब हमारे चैनल के साथ जरूर जुड़े। तो फिर जल्दी मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप सब जुड़े रहिए Aapki Baithak के साथ। So thank you everyone.